अस्सलाम वालेकुम friends, welcome back to Zulfa's Jahan. आज मेरे यहाँ का वेदर जो है ना बहुत ही ठंडा और बूंद बूंद बारिश गिर रहा था, कुछ भी करने का मन नहीं था। तो आ, सोचा कि एक ऐसा डिश बनाऊँ जो स्पेशल भी हो, इजी भी हो और ज़्यादा मेहनत भी ना करना पड़े। तो इसलिए मैंने आज बनाया मिट्टी के हंडी में एग करी। वही रेसिपी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो इसके लिए मैंने सबसे पहले गैस ऑन किया और जो मेरा प्यारा सा मिट्टी का हंडी है उसको गैस पे चढ़ा दिया। गर्म हो गया तो थोड़ा सा मस्टर्ड ऑयल ऐड कर दिया और वहाँ पे जो बॉईल किया हुआ एग है उसको मैं फ्राई करूँगी। थोड़ा सा हल्दी पाउडर देके, हल्दी पाउडर देने से इसका कलर बहुत ही सुंदर होगा और वैसे भी मिट्टी के हंडी में बनाने से कोई भी मसाला दे, इसका जो स्पेशल खुशबू है उसके वजह से मतलब कोई भी डिश हो, कोई भी चीज़ आप इसमें बनाए वो स्पेशल बन जाता है। तो अंडा फ्राई करने के बाद फिर से मैं मस्टर्ड ऑयल ऐड कर रही हूँ और वहाँ पे एक बड़ा सा प्याज एकदम पतला स्लाइस करके मैं ऐड कर रही हूँ, साथ में तीन हरी मिर्च दे दिया। उसके बाद ऐड कर रही हूँ स्वाद अनुसार नमक। नमक देने के बाद इस प्याज को अच्छे से भून लूँगी एकदम सॉफ्ट होने तक। सॉफ्ट हो जाए तो यहाँ मैं ऐड करूँगी half teaspoon ginger garlic paste. Ginger garlic paste add करने के बाद इसको कच्चापन हटने तक फ्राई कर लूँगी। फ्राई करने के बाद यहाँ पे वन टोमेटो डाइस करके मैंने ऐड कर दिया ताकि जल्दी ये गल जाए। इसके बाद इसमें हम लोग रेगुलर जो मसाले यूज़ करते हैं वही सारा कुछ मैं डाल रही हूँ। हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, धनिया पाउडर और फिर गरम मसाला। देने के बाद इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर रही हूँ ताकि नीचे से जले ना। थोड़ा सा अच्छे से भूनने के बाद इसमें और ज़रा सा पानी देके इस मसाले को पकने दूंगी। थोड़ी देर अच्छे से पकने के बाद इसमें जो अंडे फ्राई किया हुआ था उसको मैं ऐड कर दूंगी। ऐड करने के बाद मसाले के साथ अंडों को अच्छे से मिक्स कर दिया। मिक्स करने के बाद इसमें मैंने पानी ऐड कर दिया। पानी अपना अकॉर्डिंग डाला है कि जितना मुझे ग्रेवी चाहिए उससे थोड़ा ज़्यादा ही डाला है और उसको अच्छे से बॉईल करना है। बॉईल करने के बाद इसमें लास्टली मैं ऐड करूँगी धनिया पत्ता, फ्रेश धनिया पत्ता डालने के बाद इसको मैं मिक्सअप करके ढक्कन लगा दूंगी। ढक्कन लगा के फ्लेम कर दूंगी बंद और उसको ऐसे ही पाँच मिनट तक रखना है। बस ये तैयार हो गया pot egg curry. इतना मज़ेदार है ये, इतना टेस्टी बनते हैं और यहाँ कुछ भी खास नहीं है। इसका एक ही खासियत है, वो है वो मिट्टी का हंडी का जो खुशबू। मतलब ठंडा के मौसम है और एक ही ऐसा डिश है जो एकदम आपका खाते ही मन भर जाए और दिन भी अच्छे जाए। तो आप लोग भी इसको ट्राई कर सकते हैं। मिट्टी का हंडी लाइए और इसमें बनाइए, एंजॉय कीजिए, खाइए और मेरे अगले वीडियो का इंतज़ार कीजिए।